अस्सलाम वालेकुम everyone this is Bushra Rajput और आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ बहुत ही इजी येट अमेजिंग खाउसे की रेसिपी जो कि मैंने तो चिकन में बनाई है, लेकिन आप सेम रेसिपी को फॉलो करके बीफ में भी बना सकते हैं। बहुत इजी स्टेप्स हैं सो लेट्स गेट स्टार्टेड सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ, आप नूडल्स को बॉईल करके रख लें ताकि पहला आपका स्टेप हो ही चुका होगा। ये एग नूडल्स हैं टिप ये है कि एग नूडल्स लो, वो थोड़ा अच्छे भी लगते हैं खिले खिले भारी भारी। मैं आपको पैकेट शेयर कर रही हूँ। मैंने कराची में गुलशन में जाके कामरान मार्केट से ये पैकेट परचेज़ किया था। बहुत सस्ता सा होता है, प्राइस याद नहीं रह गई मुझे। स्टेप टू पे आ जाते हैं। हमें करनी है कड़ी बनाने की प्रिपरेशन। उसके लिए मैंने ले लिया है एक कप दही। दो टेबल स्पून जो है वो बेसन है मेरे पास, आपको छानना आप छान सकते हैं। अभी वैसे ही हम इसको ब्लेंड करेंगे, सब सेट हो जाएगा। हल्दी डाल रही हूँ मैं इसमें one teaspoon. Ginger garlic paste one tablespoon, ये डालना मत भूलिएगा क्योंकि कुछ लोगों को फिर डाइजेशन का प्रॉब्लम होता है आफ्टर बेसन या फिर कड़ी इंटेक। दो ग्रीन चिलीज़ डालनी है बड़ी वाली, छोटी वाली मत डालिएगा। तीन कप पानी डाल के आप इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। इसके अलावा इसमें अभी कुछ भी नहीं जाएगा क्योंकि बाकी सारी चीज़ें जो है हम तड़का बनाते हुए डालेंगे। थोड़ी चटपटी सी कड़ी बनाएँगे, सिर्फ इसी में ही काम नहीं बनेगा। और मैंने सोचा थोड़ा अपना टच लाजमी दूँ, इसलिए हम इस कड़ी को और भी फ्लेवरफुल बनाएंगे। आपने एक डीप पॉट लेना है, उसमें इस कड़ी को बनने के लिए छोड़ देना है। आठ से दस इसमें आप कड़ी पत्ता डालेंगे जिससे एक बेहतरीन अरोमा आ जाएगा और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे, लेकिन थोड़ी थोड़ी देर में आप इसको मिक्स करते रहेंगे, एक घंटा टाइम लेगा। आ जाते हैं स्टेप नंबर थ्री पे। अब यहाँ पे मैं बना रही हूँ चिकन या बीफ की जो आप करी बनाएंगे वो। मैं चिकन की बना रही हूँ इसलिए ऑयल डाल चुकी हूँ। Ginger garlic paste one tablespoon जा रहा है। मेक श्योर करेंगे कि स्पाइसी सी कड़ी बनाएं हम। चिकन मेरे पास 250 ग्राम्स था। आप इसको छोटे से चंक्स में कटवा सकते हैं, बल्कि ख़ुद भी काट लें क्योंकि मैंने भी ख़ुद ही काटे थे। अच्छे से सौते कर लें ताकि आपको एक अच्छा सा अरोमा आना फील हो जाए जिंजर का, गार्लिक का। इसमें जा रहा है भुना कुटा ज़ीरा और धनिया one teaspoon, chilli flakes, chilli powder आप डालेंगे वन टीस्पून ईच, क्योंकि हमें चटपटा बनाना है, कड़ी बहुत स्पाइसी नहीं होगी, नूडल्स में भी कुछ भी नहीं डला हुआ होता इसलिए। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने इसलिए डाला, एक अच्छा कलर आएगा। आप पेपरिका पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। हल्दी हाफ़ टी स्पून, सॉल्ट जा रहा है इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से मैंने वन टीस्पून डाला है। आपने इसको फुल फ्लेम पे अच्छे से सौते करना है, भूनना है दो से तीन मिनट के लिए, ताकि आपके चिकन में मसाला रच बस जाए। ठीक है, नूडल्स आपके स्पाइसी नहीं होंगे, चिकन की जो करी है वो स्पाइसी रखनी है। थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूंगी क्योंकि मसाला जल जाता है, उसका डर होता है, तो उससे बचने के लिए चार से पाँच टेबल स्पून पानी डाला मैंने। अब इसमें एक स्टेप करना बाकी रह गया है, वो मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। आपको दिखा देती हूँ पहले कि चिकन का थोड़ा ऑयल ऊपर आ रहा है।
बिल्कुल ऐसे। तो मैंने क्या किया यहाँ पे तीन टमाटरों को ब्लेंड किया था, मीडियम साइज़ के थे, थोड़ा सा पानी डाल दिया था ताकि ब्लेंड हो जाए और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। मीडियम लो फ्लेम पे आप इसको कर देंगे और ढक देंगे। पंद्रह बीस मिनट इसे आराम से कुक होने दीजिएगा। देखें आपकी कड़ी भी पक रही है और आपकी चिकन करी भी पक रही है। दोनों चीज़ें एक साथ हो रही हैं और वो साइड पर रख देंगे हम दोनों को पकने के लिए। मैंने भी एक साथ ही दोनों चीज़ों को चढ़ा दिया था। फ्लेम मीडियम रखी है, बहुत अच्छी स्पाइसी सी कड़ी बनेगी ये। मैंने तो खाई हुई है, मुझे याद है टेस्ट। <laughs> अब आती हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। एक घंटे बाद आपने ये बेसन की कड़ी को मिक्स करना छोड़ना नहीं है। इसमें आप मिक्स करते रहेंगे, ज़रा सी भी थिक आप पानी डालें। मुझे ऑलमोस्ट एक कप पूरा पानी डालने की ज़रूरत पड़ी थी और बस ये डन हो चुकी थी। तब तक क्या हुआ था कि मैंने क्या किया, जो उसके साथ हम लोग चीज़ें, जो लवाजमा, जो कॉन्डिमेंट्स सर्व करते हैं, मैंने उसकी कटिंग कर ली थी। कुछ भी इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको क्या डालना चाहिए, क्या सर्व करना चाहिए इसके साथ। मैंने वो देखा है जो हर कोई खा रहा होता है, वही सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। आप इसमें स्लिम्स दे सकते हैं, पापड़ी, जो मसाला पापड़ी आती है वो सर्व कर सकते हैं। ग्रीन चिलीज़, लेमन देना मत भूलिएगा। हरा धनिया चॉप किया था और और क्या था, बहुत सारी चीज़ें। चिली फ्लेक्स हैं, चाट मसाला है, आप ये सारी चीज़ें। स्प्रिंग अनियंस बहुत अच्छे लगते हैं, थोड़ा सा एक अलग सा फ्लेवर आना शुरू हो जाता है। यहाँ पे मैं गार्लिक भी यूज़ करूँगी जो कि सन ड्राइड है या फिर आप कह लें कि फ्राई हुआ हुआ है। आप भी गार्लिक घर में फ्राई कर सकते हैं, उसे भी चॉप करके आप शामिल कर दें। फ्राई गार्लिक हुआ हुआ भी अब आपको हर स्टोर से, ग्रोसरी स्टोर से, जो घर के आपके आसपास है वहाँ से मिल जाता है, तो वो आपको कोई इतनी वो नहीं है कि कहाँ से लाएंगे, वरना घर में भी फ्राई कर लें। इसके अलावा भी लोग बॉयल एग्स भी सर्व करते हैं, तो आप वो भी सर्व कर सकते हैं। लेकिन ये बेसिक सी रेसिपी है और मैंने थोड़ा सा अपना टच दिया है कड़ी में, वो आपको आगे फील हो जाएगा, वो बनाइएगा। निहायत ही चटपटी कड़ी बनती है और खाओ से लाजवाब बनते हैं। मैंने मम्मा के घर भेजी थी और वाह वाह हो गई थी वहाँ पे, और यहाँ पे भी हुई थी। अच्छा, अब मैं दिखाती हूँ पंद्रह बीस मिनट बाद आपकी चिकन कड़ी कुछ ऐसी है। अगर आप बीफ में बनाएंगे तो आप तीस मिनट बाद चेक करेंगे। बीफ के चंक्स और छोटे रखिएगा ताकि आपको जो है परेशानी ना हो। इस स्टेज पर आप इसको टेस्ट करो, इसका नमक अच्छा होना चाहिए। अगेन आपकी नूडल्स बिल्कुल फीके होते हैं, आप नमक डाल सकते हो नूडल्स में भी। यहाँ पे आ जाते हैं, लास्ट तड़का मैं बना रही हूँ अपने बेसन की कड़ी के लिए, जिसके लिए मैंने ऑयल ले लिया है, भुना कुटा ज़ीरा और धनिया शामिल कर दिया इसमें। नमक जाएगा, नमक अच्छा डालिएगा ताकि आपकी कड़ी में जो फ्लेवर है वो इन्हांस रहे। किसी भी चीज़ में नमक कम अच्छा नहीं लगता। रेड चिली पाउडर डाला है इसमें, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है कड़ी का कलर अच्छा करने के लिए। आप चाहें आप पेपरिका पाउडर भी डाल सकते हैं और रेड चिली फ्लेक्स डाले में। बेसिक मसाले जाएंगे। इस मसाले को जो है आप थोड़ा सा पकाओगे, सिजल होने दोगे, इसमें कोई जोश वोश नहीं लेकर आना है क्योंकि मसाला बहुत जल्दी जल जाता है और इस मसाले में पानी भी नहीं आप ऐड करोगे, ये कच्चा मसाला ही बस आपको सिजल करना है अच्छे से।
ज़रा सा सिजल होगा, बिल्कुल ऐसे देख रहे हैं आप। तो आपने क्या करना है, जो आपकी कड़ी प्रिपेयर हो चुकी है, एक घंटे से बनी हुई है, ये देखें। आप इसको टेस्ट भी कर सकते हैं, बेसन का कच्चा पकन अगर अभी भी आपको फील हो रहा है तो आप पकाइएगा, वरना बेसन अगर कच्चा नहीं होगा, फ़ौरन फील हो जाता है। मैंने भी पहली बार कड़ी बनाने में जब देखा तो, तो आपको आराम से एक्सपीरियंस हो जाएगा। तड़का जो बनाया था आप इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से जोश आने देंगे। पाँच से सात मिनट आपको इसको हाई फ्लेम पे पकाना है, आपका फ्लेवर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, टेस्ट करते रहा करो। मैं हमेशा कहती हूँ, मैं क्वांटिटीज़ तो मेंशन करती हूँ जिसके हक़ में मैं बिल्कुल भी नहीं होती, क्योंकि हर घर का जायका अलग होता है और हर घर का जो बोलते हैं ना कि अकॉर्डिंग टू your test जब बोलते हैं तो वाकई में अपने टेस्ट के हिसाब से आप मसाले डालें तो बेस्ट रहता है। जोश आते ही आपकी कड़ी भी रेडी है, आपकी चिकन करी भी रेडी है। हमने साथ साथ क्या किया था इसमें आप टाइम मैनेजमेंट देखेंगे। हमने दोनों जो मसाले थे मतलब एक कड़ी और चिकन कड़ी को साथ ही पकने रख दिया, उस वक्त हमने सारे लवाजमात रेडी कर लिए थे इसके। अगर आप टाइम मैनेज करेंगे तो बहुत जल्दी बन जाती है और इजीली बन जाती है, तभी मैंने सारे स्टेप्स मेंशन कर दिए हैं आपके लिए। लास्ट में हमें बस तड़का करना होता है रेडी और कुछ भी नहीं करना होता। मैंने सारी चीज़ें सजा दी थी और नहायत ही spicy flavourful chicken curry ready थी और आपकी खाउसे की जो करी है वो भी बिल्कुल रेडी थी। मुझे पता है बहुत सारे वर्जन्स होते हैं, इसके बर्मीज़ खाउसे होते हैं, मेमनी खाउसे होते हैं, ये समझें सबका निचोड़ है। इसमें मैंने कोई कोकोनट पाउडर कुछ भी ऐड नहीं किया है। लास्ट में मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ और आप अपने हिसाब से कर लें, आप कुछ जैसी भी करनी है। मैंने अपने घर में भी बनाया और सबको खिलाया था, सबने फ़र्स्ट टाइम खाउसे खाए थे, सबको बहुत अच्छे लगे माशाल्लाह से। मैंने मम्मा के घर पे भेजे थे और वहाँ से भी बहुत सारी तारीफ़ें आई थी। तो मतलब ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, जैसे आप हमेशा हर रेसिपी का फ़ीडबैक देते हैं, लेकिन इस रेसिपी का सबसे पहले फ़ीडबैक मैं ही आप लोगों को दे रही हूँ। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये ईजी रेसिपी मुझे बताइएगा कैसी बनी। I wait for your feedback. अल्लाह हाफिज़।